subscribe कीजिए Fk guru channel को और beal icon को भी दबा दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, हम आगे चलते हैं।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru channel. दोस्तों आज हम बात करेंगे देसी बकरी से क्या हमको ज़्यादा मुनाफा होगा या नहीं, क्या देसी बकरी को हमको बिजनेस में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। आइए हम इसी चीज़ पे आज हम बात करते हैं। दोस्तों वीडियो चालू करने से पहले अगर इस चैनल को आपने subscribe नहीं किया तो सबसे पहले इसको subscribe कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट कीजिए। तो आज मान लीजिए हमारे पास देसी बकरी है। देसी बकरी अगर आप बकरी फार्म नया कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए आप देसी बकरी से करने के लिए, क्योंकि आपके पास पैसा कमी है। मान लीजिए आपके पास पैसा कमी है तो आप देसी बकरी से आप वो बकरी फार्म चालू कर सकते हैं। आप न्यू बकरी फार्म खोल रहे हैं एक साल के लिए, बस ज़्यादा दिन के लिए, एक साल डेढ़ साल के लिए आप, आप देसी बकरी की नस्ल से आप अपना बकरी फार्म खोल सकते हैं, क्योंकि एक देसी नस्ल की बकरी आप बिहार यूपी में लेने के लिए आपको तीन से चार हज़ार रुपये में आपको एक बकरी मिल जाएगी और उसका बकरा एक साल में जाकर पच्चीस से तीस के जी का होता है, उससे ज़्यादा नहीं होता है। और देसी बकरी में ये बेनिफिट है कि उसमें खर्च बहुत कम है, आप उसको बांध कर रख सकते हैं या फिर उसको खुला छोड़ सकते हैं। उसके बाद उसमें ज़्यादा दाना का ज़्यादा ये खर्चा नहीं है, तो आप उसको कहीं भी घास फूस खिलाकर आप उसको पत्ता खिलाकर उसको आप जीवित रख सकते हैं और उससे भी वो आगे अपना वो ग्रोथ करता है। देसी बकरी में वो तीस से पैंतीस के जी एक साल में होता है, उसमें खर्चा भी ज़्यादा नहीं है ज़्यादा, और उसमें ज़्यादा मेडिसिन भी यूज नहीं होता। लगभग जो भी है आपको टीका है, आप टीका दिलवा दें बस, और बीमार बहुत कम पड़ते हैं। जो मेडिसिन आता है, आप मेडिसिन आप जो इंजेक्शन उसका आता है वो साल में छः महीना पे तीन महीना पे आप वो दे दें बस खलास। उसके बाद आपको उसमें ज़्यादा खर्चा की ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप नए बकरी फार्म कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि देसी बकरी से करें, और बाद में जब आपको पूरा जानकारी हो जाए कि सीजन में कब बकरी का ग्रोथ होता है, कब ग्रोथ नहीं होता है, कब बकरी को बीमारी आती है, कब कौन सा टाइम में बीमारी नहीं आती है, पूरा आपको जब जानकारी हो जाए फिर आप जो बड़ी नस्ल की बकरी है आप लाकर उसको आप खोल सकते हैं, खोल के आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। देसी बकरी ये नहीं कि देसी बकरी आपको कंटिन्यू रखना है। देसी बकरी सिर्फ जब आप बकरी फार्म खोल रहे हैं एक साल से लेकर डेढ़ साल तक आपको यूज करना है, क्योंकि उसमें कम पैसे में आप बकरी फार्म कर सकते हैं।
पचास हज़ार में आप बीस, पंद्रह से बीस बकरी आप रख सकते हैं। और उस, उसकी जो नस्ल की बकरी है आपको एक साल में जाकर पच्चीस से तीस से चालीस के जी लास्ट, यानी लगभग तीस, पच्चीस से तीस के जी होता है, वो लगभग छः हज़ार रुपये से सात हज़ार रुपया वो सेल होता है एक बकरी। तो उसमें आप ज़्यादा बेनिफिट नहीं कमा सकते हैं, मगर कम पैसा में आप एक बकरी फार्म खोल सकते हैं, उसमें ये एक बेनिफिट है, उसमें खर्च भी कम आता है। ओके दोस्तों।